करोडों दर्शुकू का मिल रहा साथ, MP यी बात, MP News के साथ सवच्चता का पंच लगा चुके शहर इंदौर में PPP मॉडल पर एशिया का सबसे बड़ा बायो CNG प्लांट बनाया गया जहां इस प्लांट का लोकारपन पीएम नरेंद्र मूदी वर्च्वली करेंगे वही लोकारपन से जुड़े तयारियों का जैजा लेने के लिए जलाप्रिशासन और नगर निगम से जुड़े अधिकारियों ने प्लांट का दोरा किया एशिया का सबसे बड़ा बायो CNG प्लांट ट्रिंचिंग ग्राउंड पर PPP मॉडल से बनकर तयार हो चुका है वही 19 फरवरी को होने जा रहे इस बायो CNG प्लांट का लोका आरपन पीएम नरेंद्र मोदी वर्ट्वली करेंगे जबकि सीएम शिवरास सेहां चौहान समेथ तमाम मंत्रियों के इस लोका आरपन कारिक्रम में मौजूद रहने की संभाबना भी है लोका आरपन कारिक्रम से जुड़ी तयारियां लगभग पूरी कर ली गई है जहां इन ही तयारियों का जायजा लेने के लिए संभागयक्त डॉक्टर पवन कुमार शर्मा, कलेक्टर मनीश सहं और निकमायक्त प्रतिभापाल समित तमाम अधिकारी प्लांट पहुचे लोका आरपन कारिक्रम स्थल पर लगभग पाँच हजार ले तो लोगों के बैठने की ववस्था भी की जा रही है जनमें सफाई में सहयो करने वाले समात सेवी संगठन के लोग भी शामिल रहेंगे जो शायद देश में किसी भी ट्रकार से जो सी एंजी निर्मित होती है चाहे पर्टोलियम से निर्मित हो चाहे इस प्रकार के हाउसओल्ड वेट वेस्ट से निर्मित हो या बायो के गोबर से निर्मित हो सब सरवाधी का दिक मिथेन की परसेंटेज इस वाले बायो सी जी प्रसेंट से मिली है है 96 परसेंट है उसके करण केलोरिफिक वैलू बहुत अच्छी आती है एफेक्टिवनेस बढ़ा जाती है सी एंजी गैस की जहां भी यूज किया जाता है इस प्लांड का जो डेड़ सो क्रोड की लागा से बना है एन्वारो कंपनी है गोर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट् कि जॉइंट वंचर है उसमें ग्रीन फंट एक निर्बित हुआ है उस ग्रीन फंट के तहत एन्वारिन कंपनी की नाम की कंपनी है इंडो एन्वारो कंपनी उसके तोरह यह पीज़ी पॉडल पर किया गया है इसमें नगर डिंगम का राश्षासन का कोई भी राशी नहीं अपी तो इसके वज़ में नगर डिंगम इंडोर को 2.52 क्रोर हर साल मिलेगा यह लोग जितनी भी सीज़ी यहां बनेगी उसको यहां की सिटी बसेस में चलाया जाएगा जो अब इंतिका के सीज़ी जिस भी रेट में देती है उससे पांच रुपे कम रेट में यह कंपनी इसका दूसरा लाब यह भी है कि हमारे बसेस में क्लीन फ्यूइल के रूप में बायो सीज़ी यहां जो लिन्मित होगी शहर के गिले के चड़े से कनवर्ट होके उसका बसेस में किया जाएगा तो कहीं ने के इन्वार्मेंट को लेकर के भी बहुत फ्रेंडली एक टेक्नल सम्झन होगा वर्च्वल मोड में और उनके तवारार एक कारिक्टर होगे और इसमें अगुरेट करेंगे इसके शाहर के जितने भी अलगर को मटने रहवासी शामस्टन वे के अलगरीबीचंस उन्यागा 59 thelog का ट्रकी में इस अश्यूग दिया है और जिनके यूरोप में भी सर्वे किया था इंडिया के सभी शहरों को बड़े शहरों को सर्वे किया था किन्तु इंदौर के नागरिकों के दारा जो सब्सक्राइब करेंगे और यह बहुत बड़ी सवगात है जो बाली प्रधार मंत्री जी के द्वारा इनगरेट करके इंदौर शहर को दी जाएगी और कहीं ने कहीं एक दिशा भी तै कर रहा है निगमायक्त प्रधिभा पाल की माने तो इस प्लांट में बनने वाली बायो सी एंजी में 96 प्रतिशत मिथेन होगी जो मुख्य विशेस्ता है कि ये पूरी तरीके से 100% segregated waste पर से संचालित होगा और इसका श्रे पूरे इंदौर शहर के नागरिक हैं जो अपने घरों पर कच्रा लग करते हैं जो दुकानों पर कच्रा लग करते हैं इंडस्ट्रिल एरिया में कच्रा लग करते हैं उन लों को जाता है जो कच्रे की क्वालिटी इंदौर में हुई जब जिस एजिंसी ने ये ने बनाया है पूरा प्लांट जब इन्होंने सेंपल्स किये पूरे देश पर के शहरों के 200 सेंपल इंदौर के किये और उसमें ये पाया कि लगभग 99% से अधिक हमारी प्योरिटी है कच्रे की यानि इंदौर के लोग इतने तरीके से इतने अच्छे से कच्रा घर में अलग करते हैं हम लोग फ प्रक्रिया से जो बड़े बड़े हम लोग पीछे ये कंटेनर्स देख रहे हैं यह और भी डैजेस्टर्स हैं इन में माइक्रो ऑगेनिजम के माध्यम से डीकंपोजिशन होगा फिर बायो गेस बनेगी और बायो गेस को आगे प्रोसेसिंग करके बायो सी एंजी बनाई ज उसमें जो मीथेन का परसेंटेज होता है वो 90% होता है जबकि इस प्लांट की जो बायो सी जी बनेगे तयार होगी वो 96% की मीथेन के साथ होगी उसके दो फायदे होंगे कि जिन वहानों में यह चले कि उनका माइलेज जादा होगा और जो ग्रीन हाउस गैसेस सर्जित होत बायो CNG प्लांट इंदौर की जनता को समर्पित करने की तयारी कर रहे हैं Bureau Report, MP News, इंदौर